दोस्तों, क्या BJP का 27 साल का राज्य गुजरात में ताश के पत्तों की तरह बिखरने वाला है? क्या एक एक पत्ते बिखर रहे हैं? क्या BJP पूरी तरीके से गुजरात हार रही है? क्योंकि दोस्तों, गुजरात में गुजरात के लोग किस तरीके से सड़कों पर उतर आए हैं, ब्राह्मण समाज के लोग अब इस जो पूरे इलेक्शन से पहले जो है वो इकट्ठा हुए हैं और BJP को ना वोट देने की कस्में खा रहे हैं और कहा जा रहा है कि ब्राह्मण समाज जो है वो BJP को वोट नहीं देगा। दोस्तों, एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी काफी तेजी से वायरल हो रहा है, इसको गुजरात तक ने भी शेयर किया है और बताया है कि कैसे जो है सुरेंद्र नगर में जो है आर्य समाज में आज ब्रह्मा ब्राह्मण समाज के युवा इकट्ठा हुए हैं और भाजपा द्वारा जिंजावेन पांड्या को किसी अन्य प्रत्याशी को टिकट दिए जाने से ब्राह्मण समाज के लोग खफा नजर आ रहे हैं। यानी कि जिससे उम्मीद थी जनता को, वहां के लोगों को कि इनको टिकट मिलेगा, उसकी जगह भारतीय जनता पार्टी ने किसी और को टिकट दे दिया है, जिससे ब्राह्मण समाज के जो लोग हैं उनका गुस्सा जो है वो उतर आया है और कह रहे हैं कि अन्य प्रत्याशियों को टिकट देने की वजह से अब हम भाजपा को वोट नहीं करेंगे और वोट नहीं देंगे। एक तारीख को जो चुनाव होने वाला है गुजरात के अंदर, उसमें पूर्ण तरीके से जो है भाजपा का बहिष्कार होगा और BJP को वोट नहीं दिया जाएगा। इस तरीके की कस्में खा रहे हैं। और तो और ये फैसला लिया है पूरे ब्राह्मण समाज के लोगों ने इकट्ठा होकर साफ तौर पर कह रहे हैं कि अब हम BJP को वोट नहीं देंगे। हमने BJP पर बहुत भरोसा किया और वो भरोसा जो है BJP ने हमारा तोड़ दिया। हमने जिस कैंडिडेट को चाहा था कि वो इस कैंडिडेट को उस जगह से जो है टिकट दिया जाए, उनको फिर से वापस उसी जगह पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार किया जाए, लेकिन उनका पत्ता साफ कर दिया गया है। दोस्तों, आप सभी को पता है कि गुजरात में क्या स्थिति बनी हुई, कैसे जो है आधे से ज्यादा विधायकों की भारतीय जनता पार्टी ने जो सिटिंग विधायक थे उसकी पत्ता काटते हुए नए-नए चेहरे को मौका दिया जा रहा है। और इसी की वजह है कि यहाँ पर जो पहले से जो सिटिंग विधायक थे उनके चाहने वाले, उनके सपोर्टर्स के बीच गुस्सा देखने को मिल रहा है। और यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी जो है यहाँ पर पूरी तरीके से जो है लचर स्थिति नजर आ रही है। और खुद जो है भूपेंद्र पटेल जो है वहां के सीएम, वो जब नामांकन भरने गए थे तो वहां पर भी लोगों ने जबरदस्त तरीके से बहिष्कार किया, विरोध किया और कहा कि हम भारतीय जनता पार्टी से खुश नहीं हैं, हम BJP को अब वोट नहीं देंगे। इस तरीके की तमाम खबरें निकलकर सामने आ रही है, चाहे कर्मचारी हो, चाहे वहां के आम जनता हो, सब लोग जो है वो महंगाई भी एक मुद्दा है गुजरात में। दोस्तों, गुजरात के तमाम जगह पर एक महंगाई जो है बहुत बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी मुद्दा है और कहीं ना कहीं BJP का अचानक से तमाम सिटिंग विधायकों को जो है पत्ता साफ करके नए लोगों को इस पार्टी में शामिल करना, ये BJP के लिए कोई आफत जरूर ला सकती है। और यही नतीजा है कि BJP के खिलाफ अब BJP के ही लोग, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी सड़कों पर उतर आए हैं और उनके खिलाफ प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, आपको कुछ खबर है जो उसको मैं पढ़कर आपको बता दूं कि कैसे जो है BJP के खिलाफ जो है BJP के ही लोग सड़कों पर नजर आ रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अब हम BJP के साथ नहीं है, BJP का सपोर्ट नहीं करेंगे। दोस्तों, सत्य हिंदी की तरफ से एक आर्टिकल छापा गया है और लिखा गया है कि गुजरात में BJP में बड़ी बगावत, सोमवार को सारा दिन प्रदर्शन जो है BJP के जो कार्यकर्ता है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरों में नजर आ रहा है, वीडियो में भी नजर आया था दोस्तों कि कैसे जो है BJP का टोपी, झंडा, गमछा पहनकर लोगों ने BJP का ही विरोध करना शुरू कर दिया है। पूरी जानकारी आपको दे दे दोस्तों कि गुजरात में BJP के गांधीनगर मुख्यालय पर सोमवार को दिन भर प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किया। पार्टी में प्रदर्शन का सिलसिला शनिवार से चला और सोमवार भी चलता हुआ नजर आया। हालांकि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने रविवार को यहां पर आकर बागी विधायकों और अन्य नेताओं के साथ बैठक की, उनको समझाने बुझाने की कोशिश की। उसके बाद जो है उम्मीद की जा रही है कि प्रदर्शनों का सिलसिला जो है वो रुक जाएगा, लेकिन प्रदर्शन रुकने का नाम गुजरात में नहीं लिया जा रहा है। सबसे खास बात यह है कि BJP कार्यकर्ता टिकटों में करप्शन का आरोप लगा रहे हैं। इसमें कितनी सच्चाई है इसका स्पष्टीकरण पार्टी ने अभी तक नहीं किया है। BJP के लोग, BJP के नेता ये खुद आरोप लगा रहे हैं कि BJP में जो है करप्शन हो रहा है, टिकट खरीद फरोख्त हो रहा है, जो ज्यादा दाम दे रहा है उसको BJP जो है ज्यादा महत्व दे रही है, उसको टिकट दे रही है। और यहाँ पर सीधे तौर पर सब कुछ पैसे से हो रहा है, पैसे का खेल है। और जो है आप वीडियो के अंदर देखिएगा दोस्तों तो कैसे जो है हजारों हजार की तादाद में जो है BJP के ही लोग ये आरोप लगा रहे हैं और प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, सड़कों पर बैठे हुए हैं कि BJP में जो है टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के बाद से ही भारी बगावत नजर आ रही है। दोस्तों, BJP के तमाम जो विधायक हैं उनका गुस्सा जो है वो फूट पड़ा है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, यानी कि BJP के आला नेताओं के खिलाफ, जो आला कमान है, जो पूरी BJP को चला रहे हैं, जिनमें Amit Shah, प्रधानमंत्री मोदी और जेपी नड्डा, इन सब के खिलाफ गुस्सा फूटता हुआ नजर आ रहा है। और कहा जा रहा है कि हमने गुजरात में इतना काम किया, हमने गुजरात की जनता को अपने काम से जो है प्रेरित किया और आज जब चुनाव का टाइम है तो हमारा ही पत्ता काट दिया गया। दोस्तों, आपको बता दें कि BJP का प्रदेश कार्यालय कमलम गांधीनगर में है और प्रदेश के कोने-कोने से असंतुष्ट विधायक और नेताओं और कार्यकर्ता सुबह से ही यहाँ पर नारा लगा रहे हैं और जबरदस्त तरीके का जो है प्रदर्शन करते हुए BJP के खिलाफ नजर आ रहे हैं। धवल सिंह झाला और रणछोड़ रबारी के समर्थन में भारी संख्या में कमलम पर पहुंचे और कई घंटे तक जो है BJP के लोग और जो वहां के आम नागरिक है वो प्रदर्शन करते हुए नजर आए। धवल सिंह झाला के समर्थक बयाद ने भी सोमवार को उनके समर्थन में प्रदर्शन करते हुए नजर आए और पाटन से डॉक्टर राजुल देसाई के BJP प्रत्याशी घोषित करने पर भारी विरोध प्रदर्शन यहां पर देखने को मिला। दोस्तों, BJP ने करीब 50 से ज्यादा जो सिटिंग विधायक है उसके टिकट काट दिए हैं। जब पहले लिस्ट आई थी तब 38 टिकट काटे थे सिटिंग विधायकों के, और पूर्व सीएम विजय रूपानी, नितिन पटेल समेत कई दिग्गज खुद ही अपनी इज्जत बचाने के लिए चुनाव लड़ने से पीछे हट गए, क्योंकि BJP इनको टिकट देती नहीं और इस वजह से इन्होंने अपना मुंह खोला नहीं और अपनी इज्जत बचाते हुए नजर आए। क्या पता फिर अगर इन लोगों ने अपना मुंह खोला होता तो आज इस तरीके से प्रदर्शन करते हुए नजर आते। और गुजरात में तो भारी फूट आपको वैसे भी कई टाइम, कई महीनों से नजर आ रही है, जब विजय रूपानी को भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चेंज करके नए सीएम को ये कमान दे दिया गया था कि अब आप गुजरात के सीएम हैं। तो ऐसे में जो है यहाँ पर कई ऐसे जो विधायक हैं जो सदियों से, वर्षों से काम कर रहे थे BJP के लिए, उन्होंने भी यहाँ अपनी गुस्सा और नाराजगी जाहिर करते हुए नजर आए हैं और पीछे हटते हुए नजर आए हैं कि अब हम इस पार्टी में अपना समर्थन, अपना सपोर्ट नहीं देंगे। दोस्तों, बहरहाल गुजरात BJP के बागियों का मान मनाने में लगी हुई है। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah अपनी पूरी ताकत झोंक चुके हैं कि किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जो बागी नेता हैं, विधायक हैं, उनको कंट्रोल में किया जा सके और इसकी जिम्मेदारी Amit Shah के कंधों पर। Amit Shah इसमें कितना खरे उतरते हैं। दोस्तों, गुजरात में जो चुनाव होने वाला है वो उसके बाद ही पता चलेगा कि Amit Shah जो है वो कित-, कितने लोगों को मना चुके हैं। जिस तरीके से गुजरात में इलेक्शन होने की डेट सामने आई है उसके बाद से ही तमाम तरीके की जो खबरें हैं वो निकलकर सामने आ रही है कि अब BJP जो है उनका जो किला है वो पूरी तरीके से ढह रहा है और ये ढाने वाले और कोई नहीं, विपक्ष भी नहीं है, बल्कि BJP के अपने लोग हैं, क्योंकि BJP के लोग BJP से ही खफा है। यानी कि जो बड़े-बड़े आला कमान है, जो हेडक्वार्टर है BJP का, वहां से जो फैसला आया और उस फैसले से नाखुश वहां के नेता विधायकों का ये मानना है कि BJP अपने कर्मठ जुझारू कार्यकर्ता नेताओं को जगह नहीं देती है। और उनका ये भी कहना है कि जो पैसे देते हैं, जो पैसा फेंकता है उसी वही तमाशा देखता है, और जो पैसा नहीं, जो अपनी मेहनत और मजबूती से यहाँ तक पहुंचा है उसको कैसे BJP साइड कर रही है। और एक उदाहरण आपके सामने है ही दोस्तों, नितिन गडकरी का, उसको भी आप ले सकते हैं कि कैसे नितिन गडकरी का काम जो है वो बोलता है, वो नजर आता है आज भारत की सड़कों पर, और फिर कैसे उनको साइड कर दिया गया है, ये एग्जाम्पल आपके सामने है। तो भारी फूट गुजरात से नजर आ रही है और ब्राह्मण समाज के लोग भी अब सड़कों पर उतर आए हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है गुजरात में BJP जीतेगी या हारेगी? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि हमें भी आपकी राय पता चल सके कि क्या आखिर में क्या कुछ हो रहा है गुजरात में। आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? साथ ही साथ अगर आपने Nation 360 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हर अहम जानकारी पहुंचती रहे।